नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे क्लासिक LUNA COIN की, क्लासिक LUNA COIN एंड बात करेंगे BITGERT प्राइस की। जी हाँ दोस्तों, दोनों कॉइन में अच्छा रैली देखने मिल सकता है। क्या कुछ अपडेट्स है डिटेल में देखेंगे। बात करेंगे दोस्तों कुछ इधर उधर की बड़ी अपडेट्स की। सबसे पहले दोस्तों मार्केट का कंडीशन को देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मार्केट की अपडेट की बात कर लेते हैं। जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा बिटकॉइन का वन डे का चार्ट है एंड यहाँ पर अगर आप देखो बिटकॉइन का वन मिनट का चार्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो एंड बिटकॉइन आप देख सकते हो कितना तेजी से नीचे टूट रहा है। एंड इसी के लिए अगर आप देखोगे alt coin like Shiba Inu, बात करेंगे दोस्तों LUNC, बात करेंगे दोस्तों दूसरे कॉइन्स में जो अच्छे खासे ग्रीन पे चले गए थे पंप के साथ है। अगर आपने अपना फ्यूचर ट्रेड पे लगाया होगा तो आपको अच्छा खासा ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, आठ दस पंद्रह बीस प्रॉफिट यहाँ पर दिख रहा होगा, वो प्रॉफिट अभी लॉस में कन्वर्ट हो गया सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर। तो ये जैसे ही थोड़ा बहुत रिकवर हो जाता है आपका कॉइन भी रिकवर हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो आगे हम बात करेंगे दोस्तों बोन की। जी हाँ, बोन की न्यू लिस्टिंग वो भी गेट आईओ जैसे एक्सचेंज पे, एंड बोन ने शुरुआत कर दिया है न्यू लिस्टिंग का। मैंने आपको कुछ ही दिन पहले बताया था कि आपको देखना बहुत ही जल्द bone one by one, one by one, one by one किसी ना किसी एक्सचेंज पे लिस्ट होता हुआ दिखेगा। एंड इसी तरीके से आखिरी अगर हम बात करेंगे बोन की लिस्टिंग अब बहुत बड़ा धमाके के साथ बाइनांस पे हो जाएगा। बट उससे पहले कुछ बड़े एक्सचेंजेस, क्योंकि बोन का लिस्टिंग अभी तक बहुत सारे एक्सचेंज पे नहीं हुआ है, तो बोन एक अच्छा इन्वेस्टमेंट हो जाता है। आज के टाइम पे भी अगर आप बोन को लेकर रखते हो तो आपको एक ह्यूज लेवल का रिटर्न दे सकता है बोन। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों थोड़ा बहुत ए एच बी टी सी की। ये जो कॉइन है इसके बारे में आप सभी ने बहुत दिनों से इंक्वायरी कर रहे थे कि सर इस कॉइन का क्या हुआ, कोई अपडेट नहीं है। तो पहली अपडेट यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये जो कॉइन है ए एच बी टी सी, इसमें ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे आते हैं तो यहाँ पर कुछ अपडेट डाला गया है रिवार्ड पूल। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर रिवार्ड पूल, बट उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात कर लेते हैं। रिसेंटली इसने दोस्तों अपना लिस्टिंग किया हुआ है P to B, B to B exchange पे। अभी आपको ये दो जगह पे अवेलेबल मिलेगा, PancakeSwap and P to B exchange पे। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे यहाँ पर कुछ बड़ी अपडेट भी डाली गई है फाइव एक्सचेंज लिस्टिंग के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर बताया गया है कि इनमें से पांच एक्सचेंज में बहुत जल्द लिस्ट हो जाएगा, जिनमें से अगर हम देखेंगे बड़े बड़े एक्सचेंज भी है नाम पे, वजीर एक्स, ओके एक्स अगर हम बात करेंगे यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हो बिटमार्ट, सन क्रिप्टो, इस तरीके से इलेवन एक्सचेंज लिस्ट है, जिसमें से पांच एक्सचेंज पे बहुत जल्द शायद लिस्ट हो जाएगा, क्योंकि रिसेंटली पी टू बी पे भी इसने लिस्टिंग दिया हुआ है। बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आ, न्यू यूजर्स के लिए फाइव थाउजेंड USDT का रिवार्ड पूल रखा गया है एंड कुछ टर्म एंड कंडीशन है। टर्म एंड कंडीशन में बाइंग यहाँ पर बताया जा रहा है, जैसे कि यहाँ पर ten H B T C token and उसके साथ आपको Telegram, Twitter and X follow करना है। डिटेल यहाँ पर है, आप चेकआउट कर लेना। उसके साथ यहाँ पर ओल्ड यूजर्स के लिए भी टू थाउजेंड USDT का रिवॉर्ड है, आप यहाँ पर आके पूरा क्लियर से चेकआउट कर लेना। अभी हम बात करेंगे दोस्तों हमारी main topic BITGERT price and बात करेंगे दोस्तों क्लासिक LUNA COIN को लेके क्या कुछ अपडेट्स है। अब सबसे पहले BITGERT प्राइस की बात कर लेते हैं। जैसे ही बर्निंग के क्लोज हम आ रहे हैं, जैसे ही ट्वेंटी एट ऑफ फरवरी के क्लोज हम बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हो अल्टीमेटली असर हमें देखना शुरू हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हो भले प्राइस में टू टू थ्री परसेंट यहाँ पर पंप के साथ है, बट ये जो चीज़ आपको नोट करना है, ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पर 87% बढ़ चुका है। 56 यहाँ पर इसका प्राइसिंग चल रहा है जो कि 49 47 पे था एक आध दिन पहले। तो कहीं ना कहीं असर हमें देखने मिल रहा है कि इसमें अच्छा इंपैक्ट बढ़ना चालू हो गया है। मतलब इसका तो फ्यूचर ट्रेड है नहीं, बट स्पॉट वाले भी एक अच्छा मूव ले सकते हैं, एक अच्छा बेनिफिट निकाल सकते हैं अगर अच्छा इन्वेस्टमेंट होगा। जैसे कि अगर हम इनका ट्विटर अकाउंट पे आते हैं तो यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई। कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर इसका जो कुछ मास्टर स्ट्रोक प्लान आने वाला है तो वो तो आएगा, बट यहाँ पर कुछ दूसरी चीज़ भी यहाँ पर अपडेट की गई है। जैसे कि हम अगर आप देखोगे, हमने देखा बेबीडॉज कॉइन काफ़ी अच्छा यहाँ पर कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है अपना बेबीडॉज और फार्म। अगर हम बात करें बेबीडॉज स्वैप पे, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे BITGERT ब्राइस अपना एक यूटिलिटी फार्मिंग पूल लेके आ रहा है जो कहीं ना कहीं बेबीडॉज कॉइन का अगर हम बात करेंगे बेबीडॉज स्वैप को टक्कर दे सकता है, क्योंकि BITGERT ब्राइस अल्टीमेटली अगर हम देखेंगे बहुत सारे कॉइन को टक्कर देने लगा है एंड ये अभी शायद बेबीडॉज कॉइन का जो स्वैप है उसको भी टक्कर दे सकता है। जैसे कि we are create a pool farming system, BitGet Bryce benefit small investor higher annual percentage return. तो ये चीज़ कहीं ना कहीं एक एक्सप्लोर करने वाली बात है। बट यहाँ पर एक चीज़ रिमेंबर करना, BITGERT ब्राइस ने यहाँ पर आंसर भी एक दिया हुआ है, मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर BITGERT ब्राइस ने कल अनाउंसमेंट किया था कि बड़ी प्लान आने वाली है, बट बड़े प्लान ये इस बड़े प्लान पर शामिल नहीं है, वो कुछ दूसरा होगा। एंड उस प्लान का हम एगरली वेटिंग करेंगे कि BITGERT ब्राइस इस बार क्या लेके आता है अपने इकोसिस्टम में, क्योंकि अल्टीमेटली देखेंगे एक्सचेंज बात करेंगे, ओएस बात करेंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल बात करेंगे, दूसरे सारे चीज़ यहाँ पर है। तो अभी क्या लेटेस्ट लेके आता है, क्या बैंकिंग सिस्टम आने वाला है क्रिप्टो करेंसी का, मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये चीज़ भी हो सकता है कि क्रिप्टो बैंक यहाँ पर लेके आए BITGERT Bryce. सो BITGERT ब्राइस में भी आपको अच्छा बूम देखने मिलेगा with in one to two year. यहाँ पर 10 साल की वेट करने की जरूरत नहीं। एक भाई ने कमेंट किया हुआ था कि सर 10 सालों में क्या एक जीरो किल करेगा? भाई 10 सालों में हम जिंदा रहेंगे कि नहीं वो तो पता नहीं, लेकिन जीरो यहाँ पर जिंदा नहीं रहेंगे, बहुत सारे जीरो यहाँ पर मरने वाले हैं 10 सालों के अंदर। बात करेंगे अभी क्लासिक luna LUNC coin को लेके क्या कुछ अपडेट्स है। तो क्लासिक luna कॉइन पे भी दोस्तों आपको असर दिखना यहाँ पर शुरू हो गया होगा 1645। एंड अगर हम देखेंगे ट्रेडिंग वॉल्यूम में इंक्रीमेंट, क्या रीजन है, वही burning burning big burning close. मतलब अगर हम बात करें और 2-3 दिन बाद दोस्तों अगर हम देखेंगे फरवरी 28 से लेके मार्च के 2 तारीख तक यहाँ बहुत सारे कॉइन्स में बर्निंग आने वाली है। एंड कल भी दोस्तों आपको बहुत सारे अपडेट्स मिलेगा। तो बात करेंगे दोस्तों अभी क्या होने वाला है, क्या दो तारीख को यहाँ पर कुछ धमाकेदार एंट्री हो सकता है एक बार फिर से। देखिए पहले से यहाँ पर कुछ चीज़ें क्लियरिफिकेशन हो जाना चाहिए। अगर आपका इन्वेस्टमेंट इस पे है तो अच्छा एक रिटर्न का हम उम्मीद करते हैं एंड बेटर रहेगा अगर आप फ्यूचर ट्रेड लेते हो, लेकिन फ्यूचर ट्रेड बहुत रिस्की होता है। अगर आप फ्यूचर ट्रेड लेते हो तो आपको एक ह्यूज लेवल का रिटर्न मिल सकता है, क्योंकि बर्निंग आने को है और बर्निंग से पहले तगड़ा यहाँ पर इंपैक्ट होने वाला है, प्राइस में अच्छा खासा ग्रोथ, पंप शायद मोटा हो या फिर छोटा हो, बट हम फ्यूचर ट्रेड लेने वाले के लिए बहुत तगड़ा बेनिफिट देके जाएगा, क्योंकि एक बहुत अच्छा हाइप बन सकता है एंड उस हाइप को लेके आप अच्छा तगड़ा प्रॉफिट भी बुक कर सकते हो। एंड अल्टीमेटली तीन महीने का बर्निंग एक साथ होने जा रहा है, जो कहीं ना कहीं कॉइन में एक बहुत अच्छा खासा इंपैक्ट दे सकता है। सो ये कुछ डिटेल अपडेट था दोस्तों all over market condition and situation. आज के वीडियो को दोस्तों यहीं पे क्लोज करते हैं, बहुत जल्द फिर एक नए वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।